हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तो नॉलेज एट्यूद मेट्स आज में सॉल्ब करने जा रहे हैं क्लास 10 आरे सग्रवाल निव अधिशन चैप्टर 3 वेर अफ लिनेर एक्वेशन इन्टु वेरिबल्स एक्सरसाइज 3 इसे क्वेशन नूम्बर 7,8 और 9 मतलब हमारा क्वेशन में क्या रहा है कि अगर हमने 45 सब्स्ट्रैक्ट किया किस से 20 ग्रेटर नंबर तो इसका रिजल्ट आ रहा है दूसरा नंबर मिलने पर इसका रिजल्ट आ रहा है दूसरा नंबर और अगर हमने 21 सब्स्ट्रैक्ट किया है किस से 20 ग्रेटर नंबर तो इसका रिजल्ट आ रहा है हमारा ग्रेटर नंबर तो हमें नंबर्स फाइन करने है तो यानि हमारे दो नंबर है कि स्मॉलर और ग्रेटर तो हम पहले लेट कर लेटे कि स्मॉलर नंबर कितना है ग्रेट the greater number greater number B X and smaller number B Y, ठीक है greater यह है smaller यह है, तो according to according to question question में क्या कह रहा है कि 45 subtract किया है हमने, किस से किया है twice the greater, greater number का twice करने के बाद जब हमने उसमें से 45 subtract किया है तो इसका जो result है वो क्या दे रहा है, दूसरा number दे रहा है तो दूसर number क्या है, smaller number ही तो है तो दूसर number यह मिल रहा है यनि कि यह हो जाएगा 2X minus Y is equal to 45, इस equation number first माल लेते हैं and second में हम से बोला है कि if 21 is subtracted from the twice the smaller number smaller number का twice करने पर 21 subtract करने पर जो result हो रहा है, वो कितना है greater number मिल रहा है, तो greater number है x, यनि कि यह हो जाएगा 2Y minus x is equal to 21 इसे हम equation second माल लेता है तो इतना आपको समय में आ गया होगा, अब इसको solve कर लेंगे x और y को, तो आपको greater तो यहां पर ले लेते हैं y, first and second तो first वाला हमारा क्या है 2x minus y is equal to 45 है second है 2y minus x is equal to 21 है तो अभी काम करते हैं, इसमें हम 2 से multiply कर देते हैं तो यह हो जाएगा 2x minus y is equal to 45 यह हो जाएगा 2 यह हो जाएगा, अगर मैं x को इधर कर दो यह हो जाएगा 2x और यह हो गया plus 4y is equal to 2, 42 तो यह cancel हो गया, यह हो जाएगा हमारा 3y और यह हो जाएगा 3, 3 से 3 cancel हो गया तो y की बालू आ गई हमारी 1 तो यहां से y की बालू हमारी 1 आ रही है sorry, हमने add किया है, माइनस नहीं किया यह हो जाएगा 7, 87 हो जाएगा 87 है, तो इसको हम 3 से cancel करेंगे 3, 2, 6 और 3, 9 जा 27 तो यह हो गया, y is equal to 29 तो y की बालू आ रही है, 29 अगर y की बालू 29 आ रही है इस equation first में put कर लेते हैं तो by equation first equation first है हमारा 2x minus y is equal to 45 2x minus 29 is equal to 45 2x is equal to 45 plus 29 9, 5, 14 carry 1, 4, 3, 7, 74 2x is equal to 74 x is equal to 2, 3 is a 6 और यह हो जाएगा 2, 7 is a 14 37, so therefore जो greater number है वो हमारा कितना है greater number जो की x है वो हमारा आ रहा है 37 जो की बाड़ा आई रहा है और इसके बाद जो हमारा smaller number है वो हमारी y है और वो हमारा रहा है 29 जो की सही है तो यह हमारा बड़ा ही और smaller जोटा है तो यह हमारे हो जाएगा answer तो यह था question number 7, question 8 को भी solve कर लेते हैं question 8 में कह रहा है if 3 times the larger of 2 numbers is divided by the smaller we get 4 as a question and 8 as a remainder and if 5 times the smaller is divided by the larger we get 3 as a question and 5 as a remainder find the number अगर हमारे यहाँ पर smaller or greater number है तो उनको divide करने पर क्या मिल रहा है remainder question हमसे यही question में कह रहा है कि अगर हमने 3 times जो है larger number को क्या किया 3 times कर दिया of larger number और 2 numbers जो है of 2 numbers तो उसको divide करने पर हमको मिल रहा है by the smaller number के साथ divide करने पर हमको क्या मिल रहा है 4 questions और 8 remainder और अगर मैं 5 times जो है smaller number को करके divide कर दिया larger number से तो हमको 3 as a question मिल रहा है 5 as a remainder मिल रहा है larger लेंगे and larger number b b y greater smaller और यहां पर larger word यूज किया है तो हम smaller और larger ले ले लेते हैं so according to according to question question में क्या कह रहा है पहले वह समझते है generally हमारा rule होता है क्या dividend होता है मारा वह is equal to होता है divisor into divisor into quotient plus remainder होता है ठीक है तो अब हम इसको अगर देखें तो कह रहा है हमसे की यहां पर जो है 3 times किया है larger का larger क्या है y है तो अगर हमने y का 3 times किया है तो 3 times किया है of 2 numbers is divided by the smallest smaller से जब हमने divide किया है तो हमने यहां पर क्या किया है जब हमने इसको divide किया है तो हमें क्या मिल रहा है आपको पता है कि जब हम इसको divide करेंगे तो ऐसे होगा न अगर हमा लिजे ऐसे y को ऐसे divide कर दे रहे हैं टीक है यहां पर हम ऐसे लेंगे टीक तो यानि कि जो भी आएगा उसमें तो डिवाइट करने पर फोर हमें एक वेशन मिल रहा था और रिमेंडर हमimento 7 मिल रहा है यही हम से क्वेशन में कहा है ठीक है यह हमसे कहा है कि जब हमने इसको डिवाइड किया है वो भी किस से थ्री टाइम से तो आपको पता है जनरली यह क्या होता है डिविडेंड होता है और यह वहला डिवीजर होता है यह क्वेशन होता है और यह रिमेंडर होता है तीक आपको पता है प्लस 8 ठीक 4x प्लस 8 ही तो होगा क्योंकि इनका इसे multiply हो तो यह हो गया तो यह हो जाएगा हमारा 3y-4x is equal to 8 equation number first फिर कह रहा है हमसे कि अगर हमने five times से smaller से divide कर दिया अब जो five times से smaller है उससे divide कर दिया हमने इसको larger से तो किता आ रहा है हमारा three questions आ रहा है और five reminder ठीक यह हो जाएगा हमारा and five x हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा three y plus five यह हो जाएगा equation एक मेरी इसको कर लेते हैं five x minus three y is equal to five यह हो जाएगा हमारा equation number second to first two second को solve कर लेते हैं तो by first and second first and second first and second first हमारा है three y minus four x is equal to eight second है five x minus three y is equal to five तो इस वाले terms में इस वाले terms में क्या कर लेते हैं यह हमारा three y है और यह four y है तो यह इसको जो हम add करेंगे तो यह वाला cancel हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा five x है यह four x है add करेंगे तो plus minus minus हो जाएगा यह एक्स हो जाएगा x is equal to कितना हो जाएगा eight or five कितना होता है थर्टीन यह हो जाएगा हमारा थर्टीन तो x की वालू कितनी आ रही है 52 थर्टीन फोजा 52 और यह हो जाएगा हमारा eight or two ten zero carry one sixty तो three y is equal to sixty three twos are six y is equal to twenty तो इसका मतलब यह हुआ कि जो हमारे smaller number है वो 13 है जो larger number है वो 20 है तो यहां लिख लेते हैं therefore the smaller number x is equal to 13 and यह larger number जो हमारा है y is equal to twenty यह हमारा answer हो जाएगा यह था question number eight question number nine को भी solve कर लेते हैं question nine में कह रहा है if two is added to each of the given numbers their ratio becomes one is to two however if four is subtracted from each of the given numbers the ratio becomes five is to eleven find the numbers अगर हमने two add किया है given numbers में तो उनका ratio one is to two आता है और अगर हमने four subtract किया है तो उसका ratio जो है उस number का five is to eleven मिल रहा है इसका मतलब है कि जो number है वो ratio में रहे होंगे तो सबसे पहले let कर लेते हैं कि जो इसमें first number है वो हमारा x है let first number b x and जो second number है उसको हम while add कर लेते हैं तो अब according to question हमसे क्या बोला है according to question हमसे का है कि two is added to each of the given number अगर दोनों number में two add कर रहे हैं तो उसका ratio one is to two मिल रहा है यानि ratio one is to two मिल रहा है कि अब जब हमने दोनों numbers में क्या कर दिया है two add कर दिया है इनको cross कर लेते हैं यह हो जाएगा y plus two is equal to two x plus two तो यह हो जाएगा हमारा two x plus four ठीक है two x plus four क्योंकि इस two से cross multiply होगा इसका और इसका आपस में cross multiply हो जाएगा यह हो जाएगा y minus two x is equal to four minus two यानिकी two so therefore y minus two x is equal to two इसे equation number first मान लेते हैं फिर इसके बाद क्या कह रहा है अगर four subtract कर रहा है तो हमको ratio five is to eleven मिल रहा है यानि ratio five is to eleven मिल रहा है कब जब हमने इन में four को subtract कर दिया ठीक है x minus four upon में y minus four कर दिया अब इनको भी हम जब cross multiply करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा five y minus four यह हो जाएगा eleven x minus four यानिकी हो जाएगा five y minus 24 जाएगा टीके माइनस में 24 हो गया तो इसे हम equation number second माल लेते हैं अब equation first second में हम देखें तो यह हमारा क्या है कि यह y है और यह 5y है तो इस वाले में अगर हम 5 से multiply करेंगे तो हमें मिलेगा यहां पे 5y-5 to 10 x is equal to 10 और इधर यह हो जाएगा 5y-11x is equal to minus 24 इनको हम अगर minus करेंगे आपसमें यह cancel हो जाएगी value और यह minus minus plus हो जाएगा यानि x is equal to 11 x minus 10 x यानि x is equal to हो जाएगा minus minus plus 34 तो x की value आ गई 34 ठीक है एक्स की value कितनी आ रही हमारी यहां से 34 अब इस value को equation first में put कर देते हैं यहां लिक लेते हैं y equation first equation first हमारी है y minus में 2x is equal to 2 तो y minus 2 into 34 is equal to 2 so y is equal to 2 plus 4 to 8, 3 to 6, 68 यानिकी 70 therefore y is equal to 70 तो y की value 70 आ गई ही तो हमारा जो given number है first number second number वही find करना है therefore first number x is equal to i are 34 and second number y is equal to i are 70 यही हमारा answer हो जाएगा तो यह था हमारा question number 9 so इस video में बस इतना ही I hope आपको समझ में आ गया होगा thank you so much for watching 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 झाल झाल